Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों, Maldives चाइना India को लेकर बड़ी खबर निकल कर आ रही है। इस वीडियो में ना हम बात करेंगे एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग development के बारे में। Maldives और India के बीच में इतने सारे नेगेटिव चीज़ों के बाद ना चलो कुछ ना कुछ पॉजिटिव चीज़ तो हुई है। अब आपके सिनेरियो में आप इसे पॉजिटिव देखेंगे, नेगेटिव देखेंगे, कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड है, मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एक वक्त था जब India को ना इंटरनेशनल पेमेंट्स के लिए वीज़ा और मास्टर कार्ड जैसे फॉरेन कार्ड नेटवर्क्स पर डिपेंड रहना पड़ता था और अलग से हमें इन कार्ड्स को पेमेंट भी करना पड़ता था। इससे ट्रांजैक्शन फीस ज़्यादा हो जाती थी और फॉरेन करेंसी रिजर्व पर भी ये असर पड़ता था। फिर India ने ना अपना indigenous payment network RuPay launch किया जो सस्ता और एक्सेसिबल है हमारे लिए। अब RuPay कार्ड को ग्लोबली एक्सपैंड करने का एम शुरू हो चुका है ताकि दूसरे देश भी इस कार्ड से फ़ायदा उठा सके, हमारे सर्विस को यूटिलाइज कर सके और इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन में US dollar की डिपेंडेंसी को कम कर सके। तो दोस्तों, Maldives सिर्फ RuPay कार्ड ही नहीं बल्कि India की UPI सर्विस को भी अडॉप्ट करने का प्लान बना रहा है। अभी के लिए पेपर वर्क चल रहा है, लेकिन जल्दी Maldives RuPay कार्ड और UPI भी हमारे सर्विसेज को Maldives में इस्तेमाल कर सकता है। इससे Maldives और India के बीच में फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और भी ज़्यादा सीमलेस हो जाएंगी। UPI सर्विस को एडॉप्शन से लोकल मर्चेंट्स और कंज्यूमर्स को डिजिटल पेमेंट में आसानी होगी और इंटरनेशनल टूरिस्ट को भी कन्वीनियंस मिलेगा। दोस्तों, मैं मानता हूँ कि पास में Maldives ने बहुत सारे गलतियाँ भी की है, हमारे मिलिट्री को वहाँ से निकाला है, लेकिन गाइस ये ना एक चांस है हमारे लिए, क्योंकि यहाँ पर ना जो इंटरनेशनल टूरिस्ट है वो UPI को फील करेंगे। UPI के बारे में फॉरेन टूरिस्ट को जानने को और भी ज़्यादा मिलेगा, जिस जिसको नहीं मालूम उसको भी पता चल जाएगा कि हाँ ये UPI है जो India ने प्रोवाइड किया है, यहाँ पर Maldives ने सर्विसेज को प्रोवाइड किया है। और कोई बड़ी बात नहीं है गाइस, जैसा जैसा UPI पॉपुलर होते जाएगा वैसा ही कंट्रीज हमारे UPI सिस्टम को यूटिलाइज करना शुरू कर देंगी। India से कंट्रीज कोलैबोरेशन होना चाहेंगी। RuPay कार्ड को National Payment Corporation of India NPCI ने अडॉप्ट किया था और यह 2012 में लॉन्च हुआ था। एनपीसीआई ने इस पेमेंट नेटवर्क को इसलिए बनाया था ताकि India के लोगों को एक सस्ता और एक्सेसिबल कार्ड पेमेंट ऑप्शन मिल सके और फॉरेन का डिपेंडेंसी को कम कर सके। किसको पता था गाइस ये जो RuPay कार्ड है आज इतना ज़्यादा मतलब ताकतवर हो जाएगा, अपने जड़े ग्लोबली एक्सपैंड करेगा। और दोस्तों, कोई बड़ी बात नहीं है, आने वाले टाइम पे ना जो पॉपुलर करेंसी होती है, यूएसडी हो गया, जीबीपी हो गया, यूरो हो गया, तो कोई बड़ी बात नहीं है कि India का रूपी भी इसमें शामिल हो जाए। तो पहले बात करते हैं इकोनॉमिक इम्पैक्ट की। Maldives का एनुअल रिपोर्ट बिल काफ़ी बड़ा है, जिसमें से 50% से ज़्यादा इंपोर्ट India और चाइना से होता है, ठीक है।
पहले ये पेमेंट मोस्टली US dollar में होती थी, लेकिन अब Maldives ने डिसाइड किया है कि वो India को रुपी में और चाइना को युआन में पेमेंट करेगा। तो दोस्तों ये मूव से ना फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को भी बचाने में मदद भी मिलेगी। और दोस्तों ये बात को ना इंडियन हाई कमिश्नर ने भी कंफर्म किया है कि न्यू दिल्ली इस स्टेप को फुल्ली सपोर्ट करेगा। तो सीधा सीधा यहाँ पर गवर्नमेंट का पॉजिटिव स्टेप आ चुका है। international trade जब local currency में होता है ना तो दोनों देशों को फायदा भी होता है। ये मूव US dollar की डोमिनेशन को भी चैलेंज करेगा। अनलेस अगर ट्रंप आ जाते हैं तो कुछ ना कुछ बड़ा हो सकता है, क्योंकि पास्ट में ट्रंप ने वार्निंग दे दी है कि जो जो भी US dollar को अवॉइड करेगा उस पर वो सैंक्शंस लगा देंगे। और कोई बड़ी बात नहीं है गाइस, जिस तरह से ट्रंप ने कहा है वो India को भी टारगेट कर सकते हैं, क्योंकि ऑफकोर्स India तो ब्रिक्स का भी मेंबर है। India जो है अपनी local currency को भी प्रमोट कर रहा है ग्लोबली, तो ट्रंप कहीं ना कहीं India पर भी सैंक्शंस लगा सकते हैं, ये बहुत हाई चांसेस है। और दोस्तों ये जो UPI और RuPay कार्ड का जो डिसीजन आया है ना, ना सिर्फ ये दोनों देशों के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बचाएगा, बल्कि एक म्यूचुअल बेनिफिशियल मैकेनिज्म भी एस्टैब्लिश होगा। यहाँ पर local currency पेमेंट से दोनों देशों के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कंजर्व होंगे, जो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए बेनिफिशियल होगा। अब बात करते हैं RuPay कार्ड के लॉन्च की। Maldives ने अनाउंस किया है कि वो जल्दी, अब डेट कोई कंफर्म नहीं दिया गया है, लेकिन वो कह रहे हैं कि वो जल्दी India का RuPay कार्ड लॉन्च करेंगे। इसे इंडियन एम्बेसी खुद कंफर्म किया है। अब दोस्तों आपके दिमाग में ना ये सवाल आना चाहिए कि ठीक है जी, ये लोग RuPay कार्ड लॉन्च करने वाले हैं, लेकिन इससे फ़ायदा क्या होगा? पहले Maldivian Rufiyaa, वहाँ वो रुफिया कहते हैं, तो Maldivian Rufiyaa का सर्कुलेशन बढ़ेगा जब Indian tourist RuPay card का यूज़ करेंगे। इससे लोकल economy को स्ट्रेंथन मिलेगी और यूएसडी पर रिलायंस कम होगा। tourism सेक्टर के लिए भी ये मूव बेनिफिशियल होगा, क्योंकि significant portion of tourist India से आते हैं। हालांकि डिक्रीज हो चुका है, लेकिन जो टूरिस्ट अभी भी वहां जा रहे हैं ये India के लिए कहीं ना कहीं फ़ायदा भी हो जाएगा। RuPay कार्ड जो National Payment Corporation of India NPCI ने डेवलप किया है, Maldives जल्दी इसे यूज़ करने वाला है। ये India का premier global card payment network है जो अब Maldives की economy को भी सपोर्ट करेगा। RuPay कार्ड पहले से मॉरिशियस में भी यूज़ हो रहा है और कई और देशों में भी इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। Maldives के इकोनॉमिक डेवलपमेंट और ट्रेड मिनिस्टर मोहम्मद सईद ने कहा है कि RuPay सर्विस से Maldivian Rufiyaa को स्ट्रेंथन मिलेगा और यूएसडी के डोमिनेशन को रिड्यूस किया जा सकता है। हालांकि मुझे अगेन कहना पड़ेगा, देखो लॉन्च डेट अभी के लिए अनाउंस नहीं किया गया है, लेकिन एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हाई है। यहाँ पर इंडियन एम्बेसी कह रही है, यहाँ पर Maldives के मिनिस्टर कह रहे हैं, तो बात में बहुत ज़्यादा दम है। तो दोस्तों ये थी कुछ आज की अपडेट Maldives और India के बीच के नए economic partnership के बारे में। लेकिन दोस्तों क्या आपको लगता है कि India को लक्षद्वीप आइलैंड को डेवलप करके वहीं पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, वहीं पे ही RuPay कार्ड का tourism बढ़ाना चाहिए, या फिर Maldives को एक अपॉर्चुनिटी देकर RuPay कार्ड को एस्टेब्लिश करना चाहिए वहाँ पर, और ये दोनों देशों के रिलेशंस को और ज़्यादा मजबूत करेगा जो ऑलरेडी बिगड़ चुकी है। तो दोस्तों आपकी क्या राय है मुझे लिखिएगा नीचे कमेंट सेक्शन में, मैं देखना चाहूँगा रियली आपका ओपिनियन कैसा है, मतलब क्या रिएक्शन है आपका इसके बारे में। अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always God bless you all.